हेलो एवरिवन तो आज चलिए बनाते हैं चने डाल की कड़ी और सब जगों में कड़ी जो है अलग अलग तरीके से बनता है कई डालों को मिक्स करके बनता है कई उरत डाल मूंग डाल बहुत तरीके से बनता है तो आज हम ले आएं चने डाल की यूपी बिहार फेमस कड़ी क खनाना था तो हमने इहां पर विगो दिया था चना चना ऊमारा फूल गया है तो क्कौनटिटी आफ पिपटी के हिसाब से दो ले एव हम फ्रोल से थो एब ऐग चनकर करके हम इसे पीस लेंगे बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे थोड़ा सा ही डालेंगे ताकि अच्छे से पीस जाए हमें इसे दरदरा पीस लेना है तो देखी इसको हमने इस तरह से पीस लिया है अब हमें क्या करना है यहाँ पर हम लेंगे थाली आपको इबाउल्स ने ले ले उस में फूमित हवाए गष्टी निया है। यहां पर हम उरा भंवित हो दही ले लिये, यहां पर हम ने घरएRoard punnा, लाय के लिये लीनमादार्वित है। वृष्टी नायसे लेदेख़। यहां पर सथिह सब्सक्राइज यहां पर यहां पर इसे के साथ यहां पर हमाइट कर देंगे आधी चम्मच हमने यहां पर ले लिया है धनिया पाउडर साथ में हम किचंग किंग मसाला डाल देंगे आधी चम्मच फिर इसे के साथ यहां पर हमाइट कर देंगे और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमें पढ़िया से इसको मसाले को साथ फेट लेना फ्रेंट से ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है और हमारे यहां कोई फेस्टिवल होता है या फिर कोई शादी वगएरा होता है तो कड़ी जो होता है सुब मानी जाती है तो हमारे यूपी में इस तरह से कड़ी कोई भी चीजे हो बनती ही बनती है तो इस तरह से इजी से सिंबल से आप बना सकते है तो यहाँ पर फेटनी के बाद हमने डेर गलास पानी डाल दिया है पानी खोब अच्छे से अट कर दे तो देखे पानी डाल करके अब इस तरह से बढ़िया से मिक्स कर लेना है तो मिक्स हमारा रेडी हो गया है यह देखे आप कोई बढ़ा ही बरतन ले अब इसे हम क्या करेंगे रख देते हैं शायट में फिर चलिए दूश्री तयारी करते हैं तो अब हमें क्या करना है यहाँ पर कुछ मसाले एड करना है जैसे आधी चौथाई चमच खे लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है इसी के साथ यहाँ पर हम एड कर देंगे एक चमच किचन कींग मसाला अगर आपके पाद किचन कींग मसाला नहीए तो आप नारमल सब्जी मसाला भी डाल सकते हैं साथ में यहाँ पे धनिया पाउडर एड़ कर देंगे इसी के साथ हम एड़ कर देंगे यहाँ पे थोड़ा सा चाट मसाला चट पटा के लिए हिंग डाल देंगे हिंग का फ्लिवर बहुत जादा अच्छा लगता है फिर इसके साथ यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा मंचुर पाउडर आप अगर जादा तीका गाना पसंद करते हैं तो यह लाल मिर्च इस तरह से कट-कट के डाल दें लाल मिर्च का इसमें स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है लाल मिर्च के बिलनेगा पकोड़ी जो है अधूरी रहती है आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं अगर आपके पास लाल मिर्च नहीं है धरी पत्ती डाल करके हमें पढ़िया से मिक्स कर लेना है तो इसे हम अच्छे से फेट लेंगे करीब 5 मिनट तक ताकि जो हमारा ये बेटर है अच्छे से फलपी सा हो जाए जितना अच्छा फेटे रहेंगे न जो पकोड़ी है हमारी अच्छे से फुली फुली रहेंगी और सॉप्ट रहेंगी तो इस बात का ध्यान रखे और पकोड़ी बहुत ही अलग-अलग तरीके से बनते हैं बहुत ही खाड़ी भी बहुत जादा लाजवाब आता है टेश्टी आता है आप भी इस तरह से बनाए देखे हमने अच्छे से फेट लिया 5 मिनट तक इसका जो कलर है हलका सा लाइट हो ग या फिर आपके पास भुना हुआ जीरा है तो वो भी डाल सकते हैं तो अब हमें क्या करना है चलिए इसकी हम पकोड़िया बना लेते हैं तो यहाँ पर हमने तेल को अच्छे से गरम कर लिया है यहाँ पर हमने सरशो का तेल लिया है आप जो तेल खाना पशंद करते हैं वो तोड़नी है बद छोटी छोटी बनानी है क्योंकि फूले के बाद बड़ी हो जाती है तो हमने बहुत जादा बड़ी बड़ी नहीं बनाई है छोटी ही छोटी रखी है इसको ये देखिए फूले के बाद इतनी बड़ी सी हो जाती है और फिल्म को यहाँ पर मीडियम रखें तो यह देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है यह देखिए अब यह फ्राई हो गए है इन्हें हम निकाल लेंगे बहुत ही सॉप्ट है यह जो पकोड़िया है और हैल्दी भी है तो इस तरह से हम बना लेंगे तो यह देखिए मैं एक आपको तोड़के दिखा दे रहे हूं कितना सॉप्ट बनी हुई है यह देखिए आप और आप चाहे तो ऐसे भी इसी खा सकते है तो अब हमें क्या करने हैं यहाँ पर हमने कड़ाई है हमने तेल को कम कर दिया है और तड़का लगा लेंगे तो तेल पहले से गरम था यहाँ पर हम आधी चोथाई चम्मस से भी कम अध कर देंगे यहाँ पर हम मेथी अध कर दिया है इसी के साथ यहाँ पर हम डाल देंगे जीरा आधी चोथाई चम्मस थोड़ा सा पिंच पर हिंग डाल देंगे हिंग का फ्लोर बहुत जादा अच्छा लगता है मेथी थोड़ा सा जादा डाले फिर इसके बाद यहाँ पर करीपत्ता डाल देंगे करीपत्ते के बहुत जादा फाइदे मनने बहुत जादा फाइदे है और खाना भी चाहिए तो इसके बाद यहाँ पर हम यहाँ पर कटी हुई हरी मेर्च एड़ कर दिया है साथ में लैसन आप इसकी बी कर सकते हैं सभी चुछों को बहुत चीटा पड़ सकता है तो यह देखे अब हम चलाते रहेंगे बराबर इस तरह से कांटीनियू चलाएंगे और हमें पानी कम लग रहा था तो यहाँ पर हमने डेड़ ग्लास पानी और डाल दिया है तक हमारी कड़ी है जितना अच्छा पका रहेगा उसकी स्वाद बहुत ज पकाना है तो कांटीनियू चलाते रहेंगे और हम नमक नहीं उसकिया है तो यहाँ पर जब बॉइल आ जाएगा अच्छे से और कुक होने लगेगा तो हमें क्या करना है यहाँ पर हम नमक एड़ करेंगे बाद में हम लास्ट में नमक एड़ करेंगे बॉइल आने के बाद क्योंकि नमक पहले डाल देंगे तो कड़ी हमारी फट सकती है तो इस बत का ध्यान रखे फिर यहाँ पर जो हमने पकोड़िया रेडी की थी उसे भी डाल देंगे और एक बॉइल आने तक हम इसे कुक कर लेंगे बहुत जल्दी बन जाता है फ्रेंड्स और खाने में बहुत जादा टेस्टी लगता है तो यह देखे हमने अच्छे से इसे एक बॉइल आने तक और कुक कर लेना है इस तरह से पका लेंगे और इसे आप ढ़क के पकाएं या फिर आप ऐसे ही इसे पका सकते हैं तो अब हमें क्या करना है फ्लेम को आफ कर देंगे देखे जो हमारी पकोडियां है फूल गई है बहुत ज़्यादा और को नहीं करेंगे नहीं तो जो पकोडियां है बहुत ज़्यादा सॉप्ट होती है वो तूटने का डर रहता है तो अब हम क्या करेंगे तड़का त्यार करेंगे तड़के के लिए यहां पर हमने तड़का पहन में थोड़ा सौयल डाला है और रायल एट कर दिया है और लाल मिर्च डाल दिया है और कलर के लिए कसूरी लाल मिर्च डाल दिया है बस तड़का हमें बहुत जादा मैंने कु टेक्चर देखिए कोई कहनी पाएगा कि आपनी से दाल से बनाया है और सुपर सॉप्ट इसकी पकोडिया बनी हुई है बहुत ही अच्छी और ये राइस के साथ बहुत अच्छा लगेगा इसे जीरा राइस के साथ आफ खाएं इसका टेस्टी अलगी आएगा तो ये चटप मेरी ये वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब करिएगा मिलते हैं इसक नई वीडियो के शाथ तब तक के लिए पना ख्याले कि हर हर महा देओ